Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 865। आज की तारीख है 10 दिसंबर 2020। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करना है for daily videos, PDF and monthly magazine. Start करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, पुस्तक the city and the sea के लिए रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब था राजकमल झा। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था 9 दिसंबर। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Anil Soni. भारतीय मूल के अमेरिकी स्वास्थ्य विशेषज्ञ अनिल सोनी को the World Health Organization W H O foundation का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया गया है। इससे पहले वह अमेरिका में global health care company Viatris में कार्यरत थे, जहां उन्होंने head of global infectious disease के रूप में काम किया। वह 1 जनवरी 2021 से सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। डब्ल्यू एच ओ और वैश्विक स्वास्थ्य समुदाय के साथ मिलकर काम करने के लिए डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन को मई 2020 में जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित एक स्वतंत्र अनुदान निर्माण एजेंसी के रूप में वैश्विक स्वास्थ्य से जुड़ी अहम चुनौतियों का सामना करने के लिए लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, नवीनतम वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक डबल सी पी आई में भारत का रैंक क्या है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 10। हाल ही में भारत में जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक डबल सी पी आई जारी किया गया। भारत ने सूचकांक में 10वां स्थान प्राप्त किया है। 2019 में भारत इस सूचकांक में 9वें स्थान पर था। भारत ने डबल सी पी आई की सभी श्रेणियों में उच्च रेटिंग प्राप्त की है। अक्षय ऊर्जा श्रेणी में भारत का प्रदर्शन मध्यम है। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक को न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क कैन के सहयोग से जारी किया गया है। डबल सी पी आई एक स्वतंत्र मॉनिटरिंग टूल है। यह देशों के जलवायु संरक्षण प्रदर्शन को ट्रैक करता है। यह सूचकांक 2005 से प्रकाशित किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, किस बैंक ने आत्मनिर्भर महिला योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है option number C, Bank of Baroda. Bank of Baroda B O B ने अपने बड़ौदा गोल्ड लोन के एक हिस्से के रूप में आत्मनिर्भर महिला योजना शुरू की है।
इस योजना के तहत बैंक महिलाओं के लिए 0.50 प्रतिशत रियायत पर ऋण दे रहा है। गोल्ड लोन स्कीम के तहत बैंक 0.25 प्रतिशत रियायत पर और 0.50 प्रतिशत रियायत पर खुदरा ऋण के लिए एग्री गोल्ड लोन भी दे रहा है। अगला प्रश्न है, पेशेवर यूरोपीय फुटबॉल लीग में स्कोर करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? तो इसका सही जवाब है option number C, Bala Devi. Bala Devi ने पेशेवर यूरोपीय फुटबॉल लीग में स्कोर करने वाली पहली भारतीय महिला बनकर इतिहास रच दिया। रेंजर्स एफसी के खिलाड़ी ने मदरवेल के खिलाफ गोल किया। देवी जनवरी 2020 में स्कॉटिश क्लब में शामिल हुई थी। वह विदेशों में पेशेवर फुटबॉल अनुबंध पर हस्ताक्षर करने वाली पहली भारतीय महिला बनी। नगानगोम बाला देवी एक भारतीय महिला फुटबॉलर है, जो स्कॉटिश महिला प्रीमियर लीग क्लब रेंजर्स और भारत की महिला राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के लिए फॉरवर्ड के रूप में खेलती हैं। अगला प्रश्न है, निकोला सियुका किस देश में अंतरिम प्रधानमंत्री बन गए हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, रोमानिया। संसदीय चुनावों में अपनी पार्टी के निराशाजनक प्रदर्शन के बाद रोमानियाई प्रधानमंत्री लुडोविक ओरबान ने इस्तीफा दे दिया है। लुडोविक ओरबान के इस्तीफे के बाद निकोला सियोका रोमानिया के अंतरिम प्रधानमंत्री बन गए हैं। 53 वर्षीय निकोला एक सेवानिवृत्त रोमानियाई सेना जनरल हैं, जो पिछले साल नवंबर में रक्षा मंत्री बने थे। बात करें रोमानिया की तो इसकी कैपिटल है बुखारेस्ट और करेंसी है रोमानियन ल्यू। अगला प्रश्न है, बांग्लादेश ने हाल ही में किस देश के साथ अपने पहले अधिमान्य व्यापार समझौते पीटीए पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका सही जवाब है option number D, Bhutan. Bangladesh ने स्वतंत्रता के बाद भूटान के साथ अपने पहले अधिमान्य व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह दुनिया के किसी भी देश के साथ इसका पहला पीटीए है। यह ढाका में भूटान और बांग्लादेश के बीच राजनयिक संबंधों की पचासी वर्षगांठ पर हस्ताक्षर किया गया है। यह दोनों देशों के बीच कई सामानों को शुल्क मुक्त करने की अनुमति देगा। यह 100 बांग्लादेश उत्पाद और 34 भूटान उत्पादों को शुल्क मुक्त करने की अनुमति देगा। भूटान और बांग्लादेश के बीच व्यापार लगभग 50 मिलियन डॉलर है। बांग्लादेश, इंडोनेशिया और नेपाल सहित कई अन्य देशों के साथ 11 पीटीए और एफटीए पर हस्ताक्षर करेगा। अधिमान्य व्यापार समझौता एक प्रकार का व्यापार समझौता है, जिसमें सदस्य कुछ उत्पादों के व्यापार पर शुल्क कम करते हैं। बात करें भूटान की तो इसकी कैपिटल है टिम्फू, करेंसी है भूटानीज नगलट्रम और किंग है जिग्मे खेसर नमगयेल वांगचुक। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध खिलाड़ी डेनिस रॉल्स्टन, जिनका हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से जुड़े थे? तो इसका सही जवाब है option number C, tennis. Hall of fame के सदस्य रहे अमेरिका के दिग्गज टेनिस खिलाड़ी डेनिस रॉल्स्टन ने कैंसर के कारण दम तोड़ा। पाँच बार के ग्रैंड स्लैम युगल चैंपियन और 60 के दशक में पेशेवर वर्ल्ड चैंपियनशिप टेनिस टूर से जुड़ने वाले शुरुआती खिलाड़ियों में शामिल डेनिस रॉल्स्टन का निधन हो गया। वह 78 वर्ष के थे।
रॉल्स्टन ने 1960 में विंबलडन चैंपियनशिप में युगल खिताब जीता, जबकि 1961, 1963 और 1964 में यूएस चैंपियनशिप में भी युगल चैंपियन रहे। अगला प्रश्न है, हर साल सार्क दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, 8 दिसंबर। सार्क दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ दिवस हर साल 8 दिसंबर को मनाया जाता है। सार्क दिवस 1985 में सार्क देशों के नेताओं द्वारा ढाका में आयोजित पहले सार्क सम्मेलन में सार्क चार्टर पर हस्ताक्षर करने का प्रतीक है। इस वर्ष दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ ने 35वां स्थापना दिवस मनाया। सार्क के 8 सदस्य देश हैं भारत, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, भूटान और मालदीव। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने थारू आदिवासियों के लिए एक योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने थारू जनजाति की अनूठी संस्कृति के लिए एक योजना शुरू की है। इस योजना का उद्देश्य इन जनजातीय गांवों को पर्यटन मानचित्र पर लाना है। यह रोजगार पैदा करेगा और क्षेत्र में जनजातीय आबादी को आर्थिक स्वतंत्रता प्रदान करेगा। यह एक होम स्टे योजना है जिसके तहत उत्तर प्रदेश वन विभाग पर्यटकों को थारू जनजातीय लोगों के प्राकृतिक आवास में रहने का अनुभव प्रदान करेगा। ये झोपड़ियां जंगल से एकत्रित घास से बनाई जाती हैं। थारू जनजाति शिवालिक या निचले हिमालय में स्थित तराई क्षेत्रों से संबंधित है। इनमें से ज्यादातर लोग कृषि संबंधी कार्य करते हैं। थारू शब्द का अर्थ है थेरवाद बौद्ध धर्म के अनुयायी। थारू जनजातीय लोग नेपाल और भारत दोनों देशों में निवास करते हैं। भारत में थारू जनजाति से संबंधित लोग बिहार, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में रहते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल अनुसूचित जनजाति की आबादी 11 लाख थी। यह बढ़कर अब 20 लाख तक पहुंचने की उम्मीद है। राज्य में जनजातीय आबादी की वृद्धि में थारू जनजाति का काफी योगदान है। बात करें उत्तर प्रदेश की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है ताजमहल और फेमस डैम्स और रिवर्स में आता है Rihand dam, Rihand. National parks में आता है Dudhwa national park, tiger reserves में आता है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ। अगला प्रश्न है, किस देश ने हाल ही में समुद्र तल से 8848.86 मीटर की ऊंचाई पर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई प्रमाणित की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी यानी नेपाल और चीन। नेपाल और चीन के विदेश मंत्रियों ने संयुक्त रूप से माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई समुद्र तल से 8848.86 मीटर की ऊंचाई पर प्रमाणित की है।
माउंट एवरेस्ट की संशोधित ऊंचाई 1954 से मान्यता प्राप्त ऊंचाई की तुलना में 86 सेंटीमीटर अधिक है। यह भारत के सर्वेक्षण द्वारा 1954 में निर्धारित किया गया था, जिसमें थियोडोलाइट्स और चेन जैसे उपकरणों का उपयोग किया गया था। नेपाल सरकार ने यह घोषणा की थी कि वह 1954 के सर्वे ऑफ इंडिया के निष्कर्षों का पालन करने के बजाय अपने दम पर पहाड़ को मापेगी। बात करें नेपाल की तो इसकी कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी है काठमांडू और करेंसी है नेपालीज रूपी। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के पहले सीईओ बने हैं Anil Soni. Global climate change performance index में इंडिया का रैंक टेंथ है। Atmanirbhar women scheme bank of Baroda ने शुरू की है। प्रोफेशनल यूरोपियन फुटबॉल लीग में स्कोर करने वाली पहली इंडियन विमेन बनी है बाला देवी। निकोला सियुका रोमानिया के इंटेरिम प्राइम मिनिस्टर बने हैं। बांग्लादेश ने पहला प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट भूटान के साथ किया है। टेनिस खिलाड़ी डेनिस राल्स्टन का निधन हो गया। सार्क डे दिसंबर 8 को मनाया जाता है। थारू ट्राइबल्स के लिए स्कीम उत्तर प्रदेश ने लॉन्च की है। माउंट एवरेस्ट में एलिवेशन को सर्टिफाई नेपाल और चाइना ने किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, नवीनतम वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक डबल सी पी आई में भारत का रैंक क्या है? और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ हमारे दोनों टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.